अस्सलाम वालेकुम alishba के recipe ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं mixed vegetable, बहुत ही अच्छा, बहुत ही healthy बनके तैयार होता है। तो हमने ले लिया है एक से डेढ़ चम्मच मस्टर्ड ऑयल और उसमें डाल दिया एक छोटा सा प्याज। प्याज हमारा थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो गया, उसमें हम डाल देंगे mixed vegetable, जिसमें हम बता देते हैं आपको एक मुट्ठी बीन्स है और एक कटोरी जो है मटर है, एक टमाटर है बड़ा सा और एक चार पांच गोभी के पीसेस हैं। सभी को हमने काट के जो है खूब अच्छे से धो के काट लिया है और उसको जो है प्याज डाल के उसको बघार दिया है। इसमें हम डाल देंगे दो, दो आलू जो हमने काट के छिल के खूब अच्छे से धो लिया है। इसमें हम आलू भी डालेंगे। आलू इसलिए डालेंगे कि हमारे बच्चे आलू बहुत पसंद करते हैं, बिना आलू के कोई सब्जी इनको समझ में नहीं आती। और ये लिया है चार से पाँच छः मिर्चें लाल, जो फ्रेश हरे वाले जो मिर्चे होते हैं वही हमने ताज़ा मिर्चा लिया है। इसको हम अभी थोड़ा सा मोटा सा दरदरा सा एक फाइन चॉप कर लेंगे, यानी हम पीस लेंगे मिक्सी के जार में।
के लिए क्या कर रहे हो?
आप चाहें तो कूट के भी डाल सकती हैं, बारीक बारीक चॉप करके डाल सकते हैं, काट के डाल सकते हैं, लेकिन इसमें जब हम पीस के डालेंगे तो उसका टेस्ट कुछ और अच्छा आता है। तो चलिए हम देख लेते हैं, सब्जी हमारी जो है कुछ परसेंट तक पक चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे, ये हमने देखिए दरदरा सा पीस, पीस लिया है और उसमें जो है पानी डाल के हमने इसको मिक्सी के जार से साफ करके निकाल लिया है। इसमें हम डाल देंगे नमक और मिर्चा, मिर्च मसाले, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। ये हमने लिया है सब्जी मसाला एक चम्मच और इसमें हमने डाल के सब चला देंगे। नमक हमने पहले से डाल चुक, डाल दिया था एक चम्मच, सब डाल, डाल के चला देंगे। उसके बाद हम चार से तीन से चार मिनट तक इसको और हम बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। सब्जी हमारी फटाफट से गल जाएगी, ताज़ी और फ्रेश सब्जी है, इसको ज़्यादा पकने में टाइम नहीं लगता। तो ये देखिए कितना अच्छा और कितना कलरफुल ये सब्जी बनके तैयार होता है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही healthy होती है। हमेशा mixed vegetable बनाने खाने में बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। आप चाहें तो इसमें गाजर और शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन हमारे पास जो है गाजर शिमला मिर्च था लेकिन हम नहीं डाले, हमारे बच्चों को उतना पसंद नहीं आता है, तो इसलिए हम इसी को ही डाल के बनाते हैं। गाजर डालने से थोड़ी सब्जी जो है मीठी हो जाती है। तो ये Sukhi sabji है, बहुत ही अच्छी बनती है। रोटी से आप खाइए, पराठे से खाइए, चपाती से खाइए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी बनती है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो गया है, सब्जी हमारी जो है पक चुकी है और बिल्कुल इसमें हमने कोई पानी वगैरह नहीं डाला। अगर सब्जी में आप पानी डाल देंगी तो सब्जी का जो है टेस्ट खराब हो जाएगा। तो सब्जी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इसमें हम डाल देंगे हरी धनिया और उसके बाद काट काट के ताज़ा फ्रेश धनिया हमारे पास था। हम धनिया जब भी लेते हैं तो उसको हम खूब अच्छे से साफ करके और एक टिश्यू पेपर लगा के काट के हम डब्बे में पैक करके रख देते हैं। तो ये धनिया हमारा एक हफ्ता दस दिन बिल्कुल ऐसे ताज़ा फ्रेश बना रहता है और चलता है।
किसी दिन उसकी भी वीडियो हम आप लोगों को डालेंगे, दिखाएँगे कि धनिया किस तरीके से रखा जाता है, अदरक किस तरीके से रखा जाता है, कि तब कि आपका सब्ज़ी जो है बिल्कुल एक हफ़्ता दस दिन वैसे फ्रेश बनी रहेगी, आपको लगेगा ही नहीं कि अभी हम खरीद के लाए हैं ताज़ा सब्ज़ी, ऐसा देखने में लगेगा। तो चलिए देख लेते हैं, हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो आप जो है कुलचे के साथ, रोटी के साथ, चपाती के साथ, पूड़ी के साथ एंजॉय कीजिए, खूब मज़े लीजिए। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है, आप ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा और हमें बताना कमेंट में ज़रूर।
देख कभी मेरे को ला रही।
तो चलिए उम्मीद करती हूँ हमारा ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर देना कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो वाचिंग द वीडियो, अल्लाह हाफिज़।
अब चलो।